What we use to cook our food. हम तरह तरह की चीज़ें खाते हैं। कुछ चीज़ों को हम कच्चा खाते हैं, जैसे सेब, केला, गाजर और खीरा। और कुछ चीज़ों को हम पकाकर खाते हैं, जैसे चावल, दाल, आलू और भिंडी। हम इन चीज़ों को कच्चा नहीं खा सकते, क्योंकि हमारा पेट इसे कच्चा पचा नहीं सकता। इन्हें पकाने पर इनका स्वाद बढ़ जाता है और ये खाने लायक हो जाते हैं। लेकिन सबसे ज़रूरी बात, हम अपना खाना पकाते कैसे हैं? खाना पकाने के लिए सबसे ज़रूरी है चूल्हा, क्योंकि चूल्हे पर हम अपना खाना बनाते हैं। तो आइए देखते हैं खाना पकाने के लिए हम कितने प्रकार के चूल्हे इस्तेमाल करते हैं। ये है मिट्टी का चूल्हा। आमतौर पर हम इसे अपने गाँव में देखते हैं। इसमें लकड़ी और उपले की मदद से आग जलती है। और ये है गैस स्टोव। इसमें एलपीजी गैस की मदद से आग जलती है। ये गैस हमारे घरों के सिलेंडर में होता है। इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक चूल्हा, जिसमें बिजली की मदद से गर्मी पैदा की जाती है और उस पर खाना पकता है। ये है केरोसिन स्टोव। इसमें हम इस्तेमाल करते हैं केरोसिन ऑयल, यानी मिट्टी का तेल। और ये है कोल स्टोव, यानी जिसमें कोयले का इस्तेमाल होता है आग जलाने के लिए और उस पर बनता है खाना। और आखिर में सोलर कुकर। इसमें सूरज की किरणों से जो गर्मी मिलती है, उसकी मदद से खाना पकता है। इस चूल्हे को इस्तेमाल करने से कोई प्रदूषण भी नहीं फैलता।
तो ये सभी अलग अलग चूल्हे थे जिनमें आग जलाने के लिए अलग अलग चीज़ें का, चीज़ों का इस्तेमाल होता है।